Hello friends, welcome to my channel. और आज हम इस सिंपल बेड को देंगे नया लुक। घर में ही हम इसका ना Headboard बनाएंगे और बहुत ही आसान तरीके से मैं इसका Headboard बनाना आपको बताऊंगी। और देखिए इस बेड का लुक अब कितना अच्छा आया है Headboard बनाने के बाद। और ये जो Headboard वैसे ऑनलाइन भी मिलते हैं लेकिन बहुत महंगे मिलते हैं, सत्रह सौ से दो हज़ार तक की रेंज में मिलते हैं, वो भी इससे छोटे साइज़ में। लेकिन ये ना हम घर में बहुत ही आसानी से मैं आपको जो है ये Headboard बनाना सिखाऊंगी। और सिंपल बेड में अगर ये Headboard पीछे लग जाए ना तो बेड का लुक ही चेंज हो जाता है और बेड का ही नहीं पूरे रूम का लुक जो है ना वो चेंज हो जाता है। और घर में ही पड़ी चीज़ों से हम ये Headboard बनाएंगे, सिर्फ बटन हमें बाहर से लेने हैं, बाकी घर में ही बनाएंगे। और इस Headboard की खासियत ये है कि हम इसको ना वॉश भी कर सकते हैं, बिल्कुल ही लाइट वेट है। और देखिए इसको बनाने के लिए मैंने लिया है जो हमारी रज़ाई का जो कवर होता है ना, तो ये है रज़ाई का कवर, बिल्कुल इस क्योंकि इसका लाइट वेट होता है इसलिए। और ये वेलवेट का कपड़ा है, ये देखिए ये भी मेरे पास घर में ही पड़ा हुआ था। और साथ में इसमें फ्रिल लगाने के लिए मैंने एक और वेलवेट का कपड़ा लिया है। आप कोई भी मैचिंग ले सकते हो या आपके पास घर में कोई भी मैचिंग सा कोई फैब्रिक हो आप वो ले सकते हो। तो सबसे पहले Headboard बनाने के लिए हमें बेड की देखिए इस तरह से चौड़ाई जो है वो नापनी है और यहाँ से हम इस तरह से इसकी चौड़ाई ले लेंगे और फिर इसकी लंबाई भी हमें नापनी है कि कितना लंबा हम Headboard बनाएंगे। तो आप घर में बना रहे हो तो आप अपनी मर्ज़ी के अनुसार ना इसको बड़ा भी बना सकते हैं। तो इसकी जो लंबाई और चौड़ाई मैंने इतनी रखी है, ये देखिए आप अपने बेड के हिसाब से इसकी लंबाई और चौड़ाई ना रखिएगा। और ये जो हमारा रज़ाई का कवर है इसको मैं काटने वाली नहीं हूँ, क्योंकि ये देखिए इस तरह से रज़ाई के कवर को रखा है मैंने उल्टा, और जो बाहर का कवर ये ग्रीन कलर का है हमारा, तो ये मैंने इस तरह से रख लिया है। तो इसके नाप का ही देखिए मैं यहाँ से इसमें ना सुई धागे से ही स्टिच कर रही हूँ, आप मशीन से भी इसको इसमें स्टिच कर सकते हैं। इसमें नाप के सीधी लाइन लगा लीजिएगा। और बाकी का जो हमारा रज़ाई का जो कपड़ा बच रहा है ये लाइट वेट है, तो इसको हम अंदर भरेंगे तो बस फोल्ड करेंगे, उल्टा मैंने इसलिए रखा है, बस फोल्ड करेंगे और फिर इसको पलट के हमारा ये सीधा अंदर आ जाएगा। तो देखिए सिलाई अब मैंने इसमें लगा ली है और इसको ना बिल्कुल फोल्ड करके अब इसके अंदर ही अपने आप ही आ जाता है। और देखिए इसमें जिप भी लगी हुई है। तो बाकी की जो फिलिंग भरने के लिए घर में देखिए मेरे पुराने कुशन थे, तो ये कुशन से मैंने इसमें जो है ये फाइबर निकाली है। तो फाइबर अब हम इसमें अच्छे से भरेंगे और दो लेयर तो इसमें हमारे रज़ाई के कवर की ही है। आप चाहे तो इसमें फ़ाइबर जो है नहीं भी ले सकते हैं, या आपके पास अगर फाइबर नहीं है और इस तरह के पुराने रज़ाई के लाइट वेट कंबल पड़े हैं तो आप वो तह करके भी इसमें ना भर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इसको पूरा फिल कर लिया है। और अब इसको इसमें देखिए मैंने जिप लगा ली है और अब इसका जो कवर है वो हम बनाएँगे, तो कवर में हम लगाएँगे फ्रिल। मैंने ये वेलवेट का कपड़ा लिया है और देखिए फ्रिल भी मैंने इस तरह से लंबी सी एक काट ली है। आपके पास और कोई कपड़ा हो तो आप कॉटन का भी ले सकते हैं। वैसे वेलवेट का और शनील का जो कपड़ा है ना वो इसमें बहुत अच्छा लगता है, लुक बहुत अच्छा आता है। तो ये देखिए फ्रिल ना इस तरह से हम डबल करेंगे और ऐसे फिर इसमें रखेंगे और इसमें प्लीट्स जो है वो हम डालते जाएँगे। ये देखिए इस तरह से अंदर की साइड हमने ये ऐसे रखनी है, मतलब डबल करके जो हमारी बंद वाली साइड है वो अंदर की साइड करनी है, जो खुली वाली साइड है वो बाहर की साइड हमें करनी है। ये देखिए एक बार मैं आपको फिर से बताती हूँ। ये देखिए ऐसे हम इसको डबल करेंगे और ये देखिए बंद वाली साइड जो है हमने ये अंदर की साइड रखनी है और जो खुली वाली साइड है वो हमें बाहर की साइड रखनी है। तो ये देखिए अब इसको हम इस तरह से एडजस्ट करते जाएँगे और इसमें जो है प्लीट्स हम डालते जाएँगे। और प्लीज़ फ्रेंड्स अगर आप मेरी वीडियो में फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बने बेल आइकन को प्रेस करके आप ऑल पे क्लिक करिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो जल्दी से मिल जाए। मेरे चैनल पर आप ना इसी तरह के DIY और स्टिचिंग की वीडियो देखोगे और एक लाइक तो ज़रूर कर दें अगर आपको मेरा ये DIY अच्छा लगे हो तो। तो ये देखिए इस तरह से हम इसमें ना अब प्लेट्स डाल लेंगे और तीन साइड में हमने ये प्लेट्स डालनी है, एक साइड को हमने ये खुला रखना है। तो अब इसमें देखिए इस तरह की ये फ्रिल्स टाइप में मैंने बना लिया है। अब इसको सीधा करेंगे और सीधा करके यहाँ पे भी हम सिलाई लगा लेंगे, क्योंकि जब हम इसको अटैच कर लेंगे ना तो बाद में हम इसमें सिलाई फिर नहीं लगा पाएँगे, तो आप पहले भी लगा सकते हो। तो ये देखिए इस तरह से कंप्लीट हमारा ये बना है और अब ये हम इसके अंदर डालेंगे। और ये देखिए यहाँ से भी इतने हिस्से में भी मैंने इसको बंद कर लिया है और इधर से भी इतने हिस्से में मैंने इसको बंद कर लिया है, बीच से मैंने इसको ओपन रखा है। तो ये देखिए बिल्कुल लाइट वेट है, तो इस तरह से हम इसको फोल्ड करके भी इसमें डाल सकते हैं। और देखिए कॉर्नर हम अच्छे से इसके सेट करेंगे दोनों साइड से। तो, तो ये देखिए इसको मैंने इस तरह से फिल कर लिया है ना। तो अब हमें ये देखिए यहाँ पर भी इसको स्टिच कर लेना है और इसमें बटन, ये ट्रांसपेरेंट बटन मैंने लिया है, आप कोई भी बटन ले सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर भी मैंने सुई धागे से इसको अब बंद कर लिया है और दोनों साइड देखिए कितना अच्छा हमारा ये आ रहा है। अब इसमें हम ये बटन लगाएंगे, तो बटन लगाने के लिए हमें इसमें बड़ी वाली सुई चाहिए। तो ये देखिए धागा मैंने डाल लिया है, मोटे वाला धागा मैंने लिया है। बटन को आप एडजस्ट कर ले कि कितनी कितनी दूर आपके बटन, कितने बटन आपने लगाने हैं। अब मैं आपको बताती हूँ कि इसमें हमने किस तरह से बटन लगाने हैं। तो ये देखिए इस तरह से हम इसमें सुई को निकालेंगे और जो सुई को हम बाद में जब बटन लगा के जब अंदर डालेंगे ना, तब मैं आपको बताती हूँ कि कैसे हमें इसको करना है। और ये देखिए बहुत ही आसानी से हमारी सुई जो है ना वो निकल गई, क्योंकि इसमें हमने फाइबर डाला है और रजाई का जो कवर है वो भी हमारा बहुत ज़्यादा लाइट वेट है। तो ये देखिए और बिल्कुल इसके नज़दीक में ही इसको इस तरह से हम सुई को ना अंदर डालेंगे और नीचे हम हाथ रखेंगे।
ताकि नीचे की साइड भी हमारी बिल्कुल फिनिशिंग के साथ ये आए। और ये देखिए ऐसे हमने रखना है और आराम से सुई को नीचे प्रेस करना है और नीचे ध्यान रखिएगा कहीं सुई आपके हाथ में ना चुभ जाए। तो जहाँ पे हमारी जो गांठ है ना, वहीं उसके पास में ही हमारा ये सुई दोबारा से निकलनी चाहिए और सिलवट भी हमारे बिल्कुल नीचे की साइड बिल्कुल भी नहीं आनी चाहिए। तो ये देखिए इस तरह से ये, इस तरह से हम इसको अब दबाएंगे और ये बहुत अच्छे से हमारे फिर ये बटन लगेंगे। इसमें हम इस तरह से हम गांठ दे लेंगे, एक गांठ नहीं देंगे, तीन से चार हमें गांठ देनी पड़ेगी ताकि हमारा ये बिल्कुल भी निकले ना। तो आप इसको ना लॉक अच्छे से करिएगा। तो ये देखिए इस तरह से। तो अब हम फिर धागे को कट कर लेंगे और इसी तरह से सारे बटन हम लगाएंगे। एक बार मैं आपको फिर से बता देती हूँ। ये देखिए इस तरह से सुई जो है हमें इसके लिए बड़ी वाली चाहिए होगी। और ये देखिए बिल्कुल इसके ना पास से ही हमें इस तरह से सुई को अंदर डालना है और फिर उल्टा करेंगे और फिर जहाँ पे हमारी गांठ निचली साइड आई है ना, वहीं पे हमें सुई को निकालना है। ज़्यादा दूर हमें सुई को नहीं निकालना है। और इसमें इस तरह से हम देखिए गांठें लगाएंगे। तो ये देखिए इस तरह से हम इसको कट करेंगे और फिर सारे बटन ना इसी तरह से हमने इसमें लगा लेने हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स कितना सुंदर हमारा बेड का Headboard बना है। और इस तरह से ना डबल बेड का Headboard भी हम बना सकते हैं। और इसकी खासियत ये है कि हम इसको ना वॉश भी कर सकते हैं, क्योंकि इसमें हमने स्पंज भरी है और साथ में ही रजाई का कवर वो भी वॉशेबल है, तो इसको ना हम वॉश भी कर सकते हैं। और ये देखिए जैसे मर्जी आप इसको ना फोल्ड करो, इसमें कोई भी फ़र्क जो है इसमें नहीं पड़ने वाला है, ना ही ये फटेगा। तो अब मैं आपको इसमें देखिए बेड में इस तरह से लगा के दिखाती हूँ। और अब ये बेड शीट भी हम चेंज करते हैं, पूरे रूम का मेकओवर करते हैं। तो ये देखिए इस तरह का लुक हमारे बेड में आ रहा है और कितना अच्छा लग रहा है ना। देखिए घर में बिल्कुल वेस्ट मटेरियल से हमने बेड का Headboard खुद बनाया है। और ऑनलाइन इसको हम लेने लगेंगे तो सत्रह सौ से लेके दो हज़ार तक की इसकी में रेंज है। और साथ में ही वो साइज़ भी छोटा है, क्योंकि मैंने ऑनलाइन ये चेक किया था। तो घर में ही देखिए कितने बहुत ही आसानी से ये बन जाता है। और प्लीज़ फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। साथ में बने बेल आइकन को प्रेस करके आप ऑल पे क्लिक करिएगा ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो जल्दी से मिल जाए। मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।